हेलो बच्छों क्या हाल चाल सब बढ़िया चलिए आज हम फिर तेक साथ है और क्लास नाइट वन शॉट रिवीजन वीडियो सीरीज में आज का हमारा टॉपिक है सर्फेस एरिया जन वॉल्यूम्स बेसिकली करना किया इस चेप्टर में बहुत ही असान चेप्टर है बहुत ह हम बचा हुआ जो पोर्षिन जो मेजरली पूछा जा सकता है एक्जाम में वह पहले पढ़ेंगे उसके बाद में जो डिलीटेट पोर्षिन हो उसकी बातें भी करेंगे आज ठीक है तो पहली बात कैसे है आप लोग सब बढ़िया है चलिए करते हैं स्टार्ट ठीक है तो स सॉलीट सब्सक्रें कर से चांँ में सबसेते क्रिव हौनी है तो चीज़ा असानी से समझ में आ जाएंगी तो ज HAemed ऴॉत है तो Space Occupy करने वाली जितनी भी बाडी होंगी Basically, वो क्या है? solids है Solids है, ठीक है? हम भी एक तरह से 3D में ही exist करते है वैसे एक circle draw किया, वो 2D plane में हमने draw किया, वो कोई space occupy नहीं कर रहा वो area occupy कर रहा है जो area occupy करता है, वो surface area Basically, surface का कोई part होता है ठीक है? लेकिन अगर space occupy कर रहे हो तो वो solid है, ठीक है? Basically, the solid bodies occur in various shapes, ठीक है? Such as cuboid, cube, cylinder, cone sphere, hemisphere है और भी होता है pyramid, prism है और भी बहुत सारे होता है सबकी बात हैं यहाँ पे नहीं कर सकते हैं चलिए, आगे बात करते हैं surface area and solid surface areas of a solid Basically, surface area का मतलब क्या है? of the object, एक object के surface ने जितना भी reason occupy किया हुआ है या जितना भी surface occupy किया हुआ है उसका जो area होगा, basically, वो surface area होगा clear? अच्छा, सबी, बहुत जार detail तो नहीं थी लेकिन, हाँ, idea लगा सकते हैं आगे बात करें, volume of a solid volume of a solid मतलब क्या? Basically, the space occupied by a body, solid body is called its volume, ठीक है? एक solid body, अगर कितना space occupy कर रहा है, कितना space क्या कर रहा है? occupy कर रहा है, जैसे मैं, जिस room में, मैं भी खड़ा हूँ ठीक है? तो मैंने, जैसे ही इस room में entry ली, entry लेते ही, मेरे volume के equivalent volume, जो पहले से यहाँ पर available थी, मेरे अंदर आने से वो volume of air, वो बहार निकल जाएगा, clear? ऐसा नहीं कि कभी किसी जगह पर अर्थ पर कोई चीज़ available है, उसके अंदर vacuum है, तो अलग बात है, लेकिन अगर vacuum नहीं है, तो basically, खाली room के अंदर भी बिल्कुल अच्छे से भरी हुई है क्या air, है ना, जितना room का volume है, basically, कितना उसके अंदर air आ सकती है, उससे हम decide करते है, clear? अब अगर मैं आप से कहूँ कि एक bottle है, मिरे पास cylindrical, वो बिल्कुल खाली है, बिल्कुल क्या है? खाली है, तो इसका मतलब यह नहीं कि उसके अंदर अभी at present कुछ नहीं है, उसके अंदर volume जो available है, basically वो air की form में है, किसकी form में है? air की form में, जैसे आप उसमें पानी भरोगे ठीक है, तो पानी जो होगा वो air की जगे ले लेगा air बाहर चली जाएगे, clear? तो air बाहर जाती है, तो बोल के नहीं जाती है ना कि मैं I come in और मैं जाओं क्या ना, ऐसे नहीं बोलेगे ना, चली है करते हैं start, तो तीनों character established कर लिए हमने, ठीक है हमें ये पता है कि surface area क्या होता है, volume क्या होता है इनहीं पर बात करनी है, ठीक है सबसे पहला जो हमें solid shape लेना है, that is, right circular cone क्या लेना है, right circular cone right circular cone क्या होता है, पहली चीज़ क्या होता है, आप यह समझें कि अगर एक circular area है मेरे पास ना basically अगर एक circle है मेरे पास में किसी एक 2D plane में है मांण लेजे, 2D plane में एक circle था मेरे पास में, ठीक है ये circle था और मैंने इस circle को join कर दिया तो उस particular situation में जो 3D shape होगी, वो क्या होगी, basically cone को represent करेगी न, अब ये cone भी है न, दो type के होते हैं, right circular और right circular नहीं होते हैं, वो दूसरे वाले हैं, जैसे वो लोग होते हैं, चश्मा लगाने वाले लोग और चश्मा नहीं लगाने वाले लोग हैं, किसी एक parameter के behalf पे भी हम क्या लगर सकते हैं, दो category बना सकते हैं, एक तो चश्मा लगाने वाले और एक नहीं लगाने वाले, right, तो simple सी बात है, अगर cone हमारे पास available हैं, तो cone दो type के हैं, एक to right circular और एक right circular जो नहीं है, वो, ठीक है, तो basically, ये जो नीचे वाला circular surface है, ये basically flat surface होता है, क्या होता है, flat surface होता ह जोइन कर देते हैं, हर एक तरफ से, तो क्या बन जाता है, cone बन जाता है, clear, अगर इस flat surface का जो center है, इस flat surface का जो center है, उस center को मैं upper point A, जिसको basically apex बोलते हैं, उससे अगर join करूँ, तो जो ये line मेरे पास बनेगा, line segment जो मेरे पास बनेगा, OA, ठीक है जी, अगर ये OA line segment, flat surface के ऊ perpendicular है, तो इस situation में, इस cone को मैं बोलूगा, right circular cone, क्या बोलूगा, right circular cone, आप बोलोगे, sir, कौन से ऐसे cone होते हैं, जो right circular नहीं होते, तो भीया, ऐसे भी cone होते हैं, market में sub available है, market में sub available है, ठीक है जी, अब आप बोलोगे, sir, बता दो, एक example बता दीजे, sir, तो basically, ये जो shape है, जो म नहीं है, ये right circular cone नहीं है, क्योंकि इसके apex को, base जो है, उसके center से join करने वाला line, वो perpendicular base के उपर नहीं बना रहा है, clear, इसलिए, ये right circular cone नहीं है, और हमें क्या करना है, class 9 में, right circular cone के उपर बात करनी है, यानि हमारे पास जितने भी formula होंगे, वो right circular cone के होंगे, cone के नहीं होंग चलिए, the solid, basically छोटी-छोटी बाते कर रहे हों, difference आपको समझा गया होगा, एक cone में और एक right circular cone में, ठीक है, the solid generated by a rotation of a right angle triangle, अगर एक right angle triangle, मालो एक right angle triangle है, AOB, कौन सा right angle triangle है, AOB right angle triangle है, उस right angle triangle को, हम rotate करें, क्या करें, rotate करें, about one of the sides containing the right angle, right angle contain करने वाली, right angle contain करने वाली, right angle करन around, अगर हम triangle को rotate करा दें, क्या करा दें, rotate करा दें, अब आप बोलोगे सर, अगर हम AO के along rotate करवाएं, तो कैसे rotate करवाएं, तो AO के along अगर आप rotate करा रहें, तो मान लो कि A और O जो है न, वो fix है, वो कहीं जाने वाले नहीं है, अब आपके पास कौन सा ऐसा point है, जो move कर सकता है वो है B point, तो B point को पकड़के ऐसे rotate करवाओगे, तो basically वो किस solid की shape ले लेगा, जो भी यह बनेगा, वो किस solid की shape लेगा, right circular cone की shape ले लेगा, ठीक है, और अगर right circular cone की shape ले लेगा, तो क्यों न हम इसकी छोटी-छोटी बातें establish कर लें, फड़ा-फट, ठीक है, तो आप यह सम A जो है, वो vertical height के लिए stand करता है, किसके लिए stand करता है, vertical height, कौनसी height, vertical height, ठीक है, vertical height है, h stands for vertical height, okay, अगर मैं बात करूँ, A B किसके लिए stand करता है, तो A B is L, क्या बोलते हैं से, इसको बोलते है, slant height, क्या बोलते है, slant height, L stands for slant height, okay, तो कुछ formulas है, ठीक है, तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ में प्रूबे स्टे से नहीं है जो हम प्रूफ कर चके ना कुछ प्रूफ करने में कईयों को कई सालों लगे है न तो वो हमारे पास इतना time तो है नहीं है न तो हम जो formula प्रूफ कर सकते हैं वो कर लेंगे जो formula प्रूफ हम नहीं कर सकते जो advanced technique से प्रूफ किया गया था उसकी प्रूफ किया हमें को requirement अभी नहीं है अगर बात करें second formula की area of the curved surface है curved surface मतलब basically इस cone का जो circular part है वो तो base जो है वो है flat surface और जो बाकी बचा हुआ portion है वो कैसा है curved surface कैसा है curved surface ठीक है तो इस curved surface का अगर area पूछा जाए तो वो curved surface का area होता है pi into radius into slant height clear अब अगर बात करें third total surface area तो total surface area कैसे calculate करेंगे की curved surface area पाई आरल था और circle का area पाई आर स्क्वेर था तो पाई आर स्क्वेर में अगर पाई आरल एड़ कर दें ठीक है जी दोनों में से पाई आर common आएगा bracket में L प्लस R बच जाएगा clear तो basically total surface area of cone जो होगा पाई आर इंटू L प्लस R क्या होगा पाई आर इंटू L प्लस R होगा clear next अगर बात करूं volume of the cone volume of the cone cone का volume निकालना है तो basically याद रखने के लिए है cone का volume होता है one third pi r square h one third pi r square h वैसे volume क्या होता है area of base into height area of base into height अगर base as it is raise किया जाए किसी एक height तक base को as it is किसी height तक अगर raise करें हम तो उस particular situation में जो हमारा area निकल के आए volume निकल के आएगा वो किसके एको लोगा area into area of base into height है न लेकिन यहाँ पे हमने देखा कि area of base तो है pi r square इसको हमने कि height तक लेके गए है h height तक लेके गए है लेकिन area जो था वो decrease होता जा रहा था और एक point पे जाके पूरा fully degrees हो गया न तो जो solve करने वाले थे उन्होंने solve करके यह पता लगाया कि area of base into height और क्योंकि area decreasing mode में था तो 1 by 3 आगे रखना होगा तो that is the basic reason behind this formula की volume of the cone होता है 1 third pi r square h चलिए formula आपको समझ में आ गया होगे तो बात करते है question पे how many meters of cloth 5 meter wide will be required to make a conical tent the radius of whose base is 7 meter and height is 24 meter radius 7 meter है ठीके जी height जो है वो 24 meter है ठीके जी और हमें क्या चाहिए हमें चाहिए पहले कि tent में जो हम tent लगाएंगे conical tent उसमें जो हम cloth use करेंगे वो कहां कहां पर लगा होगा I think curved surface area पर लगा होगा ठीक है किस पर लगा होगा curved surface area पर लगा होगा ठीक है तो csa of cone का formula यहां पर apply करेंगे csa of cone होता है पाई-rl ठीक है जी पाई का value कितना होता है basically 22 by 7 ठीक है तो 22 by 7 into radius की जगे पर कितना 7 और height कितना 24 नहीं नहीं height नहीं लेना है अपने को slant height लेना है अपने को क्या लेना है slant height slant height नहीं धा हमरे पास तो हमने क्या किया slant height calculate किया root में h square plus r square यहीं 24 का square plus radius की जगे पर 7 का square 24 का square 576 7 का square 49 576 plus 79 49 कितना होता है 6 25 होता है उसका square root आजाएगा 25 हना तो basically 25 meter आजाएगा l का value ठीक है तो pi into r की जगे 7 into l की जगे पर 25 रख दिया 7 से 7 cancel हुआ 25 को 22 से multiply करने 25 times 2 that is 50 तो यह basically multiply करने वे 550 आजाएगा meter square ना लेकिन हमारे पास जो cloth है वो किस format में है वो cloth इस format में है कि उसकी width fix है ना width कितनी है 5 meter है cloth कि है ठीक है और length आपको जतनी मर्जी है उतनी लेलो length आपको जतनी मर्जी है उतनी लेलो लेकिन width fix है कितनी 5 meter ठीक है तो आप क्या आपको चाहिए कि width हमें अगर पता हो cloth की तो length कितनी लेनी चाहिए यह हमें पता करना है तो क्या लगता है आपको area जो होता है वो L into B के equal होता है तो basically length into breadth जो होगा वो इस 550 के equal होगा जो हमारा required area है clear जो हमारा required area है उसके equal होगा और अगर ऐसा है तो basically L की जगे पे हमें meter that is equal to 550 तो L equal to हो जाएगा बच्चे कितना 550 के upon में कितना 5 cancel करो कितना जाएगा 110 meter तो हमें जो cloth required है उसकी length कितनी चाहिए 110 meters चाहिए 110 meters चाहिए hope so question आपको समझ में आया होगा चलते हैं आगे next point पर बात करते हैं the radius and the height of a right circular cone are in the ratio 5 ratio 12 है तो radius और height का ratio 5 ratio 12 है तो let कर लो कि radius कितनी है 5x है और height कितनी है 12x है clear तो हमें गिवन है इसका volume कितना है 2512 cm3 तो volume का formula का होता है 1 by 3 by r square h that is equal to कितना 2512 हो ना solve करके आप किसकी value निकाल सकते हो बच्चे x की value निकाल सकते हो कैसे 1 by 3 as it is pi क्या value put करना है 22 by 7 है आप मान के चलो कि जिस question में pi का value मैं नहीं यहां पर लिखा वा नहीं है 22 by 7 ही लेके चलना है तो 1 3rd pi की जिखे पर 22 by 7 radius का square तो radius कितना है 5x 5x का square रखेंगे हाँ पर तो कितना आ जाएगा 25x square into h की जिखे पर कितना 12x ठीक है जी that is equal to 2512 ठीक है जी हमें value किसका calculate करना है हमें value calculate करना है 2512 हमें value किसका calculate करना है value हमें x का चाहिए तो x square into x कितना हो गया x u बस उसको इधर रखो बाकि सबको उधर फिख दो ठीक है 2512 as it is रहेगा denominator में 3 और 7 है वो जाएंगे multiply में ठीक है जो नीचे है वो उपर जा आएगा तो 22 नीचे आएगा ठीक है और 25 नीचे आएगा और 12 नीचे आएगा clear hope so यहां तक कि कहानी समझ में आ गई होगी ठीक है अब क्या करेंगे हम cancellation में अगर हम देखें क्या-क्या cancel हो सकता है ठीक है क्या-क्या cancel हो सकता भी सुचो और 11 की table से कैंसलेशन पॉसिबल ही नहीं है अच्छा देखते हैं देखते हैं देखते हैं 3 से 4 ताइमस कैंसल क्या 4 से इधर कैंसल करते हैं 4 6 सा 24 4 6 सा 24 remaining 1 4 2 जा 8 3 4 8 जा 32 ऐसा ठीक है 6 28 हो क्या अच्छा और किस से cancel होगा 2 से cancel कर दें 2 से cancel कर देते हैं तो यह हो जाएगा 314 अच्छा जी 314 आ गया 314 क्या लगता है 314 तो जिस हसाब से इसमें calculation है I think इसमें Pi का value 314 रखेंगे तो शायद ज़्यादा अच्छे से solve होगा यह ठीक है Pi का value 3.14 रखेंगे तो ज्यादा सई होगा ठीक है into 25x square into 12x that is equal to 2512 clear तो फिर हम क्या गरेंगे x cube को इधर रखेंगे बाकि सबको उधर फिक देंगे तो 2512 as it is multiply में जाएगा ये denominator वाला 3 ठीक है ओके और divide में क्या क्या आएँगे मेरे पास 3.14 ठीक है जी multiply में 25 और 12 ठीक है जी point हटाएँगे उपर 100 आजाएगा ठीक है जी और 25 1s are 25 25 4s are 100 ठीक है 4 से 12 में 3 times divide 4 3s are 12 3 से 3 ओडा दिया ठीक है 314 से इसमें divide करेंगे तो 8 times divide होगा according to me ये न 3 8s are 24 14 8s are 1 to 12 ठीक है x cube equals to 8 आया हमरे पास ठीक है x cube 8 आएगा तो x का value कितना आजाएगा x का value 2 आजाएगा clear और जैसे ही x का value 2 आया तो आपको पता लग गया कि जो radius थी ना 5x वो हो जाएगी 5 into 2 5 into 2 कितना हो जाएगा 10 ठीक है जी और height हो जाएगी मेरे पास 12 x यानी 12 into 2 कितना हो जाएगा 24 cm और हमें चाहिए curved surface area क्या चाहिए curved surface area तो curved surface area क्या होता है CSA होता है पाई आरेल ठीक है तो क्यूंकि मेरे पास slant height नहीं है तो slant height calculate कर लेते हैं ठीक है slant height होता है root में h square plus r square यानी 24 का square प्लस 10 का square तो क्या लगता है अब i का value रखा 3.14 into radius के place पे कितना रखेंगे 10 और slant height के place पे 26 clear अच्छा जी तो point हड़ाके नीचे 100 ले आएंगे 10 से 10 हटा देंगे ओके 26 की table मुझे तो नहीं आती तो भी try करते हैं 26 times 4 104 होता है 4 as it is 10 carry forward 26 26 and 10 that is 36 6 as it is 3 26 तो 8 1 6 4 हुआ 10 divide में था तो point लगा देंगे इतना centimeter square would be the curved surface area hope so आपको एक question चैसे समझ में आ गया होगा चैलिए आगे बढ़ता है next question पर हंजी next question क्या कहता है a semi circular sheet of diameter 28 cm is bent to form an open conical cup ठीक है एक semi circular sheet है जिसका diameter 28 है यह मानने के चलिए आप कि एक semi circular sheet है मेरे पास semi circular sheet है ठीक है इसका diameter कितना है 28 48 cm ठीक है जी ओके तो मतलब radius केतना होगा radius होगया 14 cm clear 14 इधर और 14 इधर clear यहां तक की कहानी अगर समझ में आती तो इसके आगे हम सोचेंगे कि इसको हमने इस type से bent किया है कि conical cup बन गया क्या बन गया conical cup तो देखो क्या करेंगे हम यह जो point है ना o point है यह o point तो रह गया नीचे o point खहां रह गया नीचे रह गया इसका यह B0 A वाला हिस्सा और B1 वाला हिस्सा इन दोनों को हमने touch करा दिया एक दूसरे के क्या करा दिया टुश करा दिया ना जैसे touch करा आएंगे ना तो आपको यह समझ में आएगा कि यह o a और o b वाला portion कूछ ताइप से आगया और यह एंसा conical cup बन गया clear क्या बन गया ओए ये length है 14 basically ओए किसका काम कर रहा है slant height का काम कर रहा है slant height का काम कर रहा है और जो इस semicircular arc की length थी वो आगे चलके circumference बन जाएगी base की किसकी cone की ठीक है तो समझने वाली बात सिर्फ इतनी सी है कि हमारे पास जो ये cone बना है इसकी slant height 14 है ठीक है और अगर इस cone की radius को मैं r unit बोल दूँ अगर radius कितना बोल दूँ r unit तो cone के लिए जो 2 pi r होगा वो basically इस arc की length होगी आपको पता है semicircular arc की length कितनी होती semicircle यानि आप ये समझो अगर circle का circumference पूछा जाता तो कितना होता 2 pi r कितना होता 2 pi r होता ठीक है अगर मैं semicircle में इस arc की length पूछूँगा तो वो 2 pi r का half होगा कितना होगा pi r होगा pi तो as it is ठीक है radius की जगे पर कितना लेना है 14 ठीक है तो basically जो cone के लिए 2 pi r है वो semicircular sheet के लिए pi r होगा जिसमें radius कितना है 14 है ठीक है तो अगर pi से आप pi cancel कर भी दो तो 2 r अगर 14 है तो हमारे पास cone की radius कितनी निकल के आएगी 14 upon 2 है नहीं कितना 7 cm clear और जैसे ही radius आ गई और slant height आ गई मुझे चाहिए capacity capacity चाहिए मतलब volume और basically volume निकालने का तरीका क्या होता है 1 3rd pi r square edge यहाँ पे मुझे use करना है क्या height h use करना है h use करना इसका मतलब मेरे पास height की value नहीं है length मतलब slant height है l है मेरे पास r है मेरे पास h नहीं है तो क्या करेंगे l is equal to root of h square plus r square जो formula होता है value put कर देते दोनों sides का square कर देते l is equal to h square plus r square होता है यह आप जानते है क्या लगता है l की जिगर पे कितना value put करें l की जिगर पे put कर देते 14 तो 14 का square that is equal to h के place पे कितना रखेंगे h तो calculate करना है r के place पे कितना रखेंगे 7 तो 7 का square 14 का square कितना होगा बच्चे 196 ठीक है 7 का square 49 इधर बचेंगे minus 49 that is equal to h square तो basically बचेगा 147 that is equal to h square तो h का value निकल के आजाएगा मेरे पास 7 root of 3 है ना 49 times 3 है ना यहां तक तो कोई problem होनी ही नी चाहिए चलिए आगे बढ़ते हैं ना इतके बाद volume calculate करेंगे तो 1 by 3 pi के place पे कितनी value रखेंगे pi के place पे हम value रखेंगे 22 by 7 क्योंकि 7 का multiple है radius into radius का square यह नही 7 into 7 into h के place पे कितना रखें h के place पे कितना रखें h के place पे हम रखेंगे 7 root of 3 clear अब क्या गरेंगे 7 से 7 हो जाएगा cancel और 22 को 7 से multiply किया 154 आया 154 को 7 से multiply किरेंगे तो कितना आएगा 7 7 से 49 4 7 5 से 35 4 39 3 7 7 3 10 ठीक है इतना ही होगा नहीं कुछ जादा होगा कुछ गलती किया बेट 7 से 49 9 4 7 5 से 35 4 39 3 7 से 7 3 10 अच्छा यह सही होगा क्या सही है चलो ठीक है तो यह होगा 1099 और फिर उसको root 3 से multiply करना है root 3 is basically 1.732 1.732 तो इसको multiply करना है 1.732 से और फिर डिवाइड करना है 3 से है न तो यह तो बहुत ही ज्यादा tough हो जाएगा करिये multiply तो यह हो जाएगा 2 से multiply करेंगे तो हो जाएगा 9 2 से 18 9 2 से 18 बन 19 1 2 ठीक है फिर 3 से multiply करें 3 9 से 27 7 2 3 9 से 27 2 29 9 2 2 3 बन जा 3 clear ओके next 7 से multiply करेंगे 7 9 जा 63 3 6 7 जा 63 and 6 कितना होगा 69 ठीक है 69 तो यहाँ पर 6 आ जाएगा as it is 7 1 जा 7 next ठीक है 1 से multiply करेंगे 1099 आएगा ठीक है जी अब कितना होगा 8 as it is 9 and 7 16 6 1 as it is 2 and 9 11 and 3 14 4 1 ठीक है 5 and 18 23 3 2 as it is 2 3 5 6 11 and 9 20 0 2 9 and 1 ठीक है ओके 3 डिजट छोड़के decimal लगेगा तो 19 03.468 19 03.468 ठीक है जी divide करेंगे किस से 3 से answer आ जाएगा ठीक है जी 3 से divide अगर करेंगे तो इक इतना आएगा 3 से divide करेंगे 3 6 आ 18 remainder 1 3 3 आ 9 1 3 4s are 12 1 3 4s are 12 2 3 8s are 24 2 3 9s are 27 1.333 and so on ठीक है 6 34 0.4893 centimeter square around क्या आएगा sorry centimeter cube around क्या आएगा इसका volume आएगा capacity निकालनी है तो 1000 का divide करोगे तो लेटर में change हो जाएगा clear क्योंकि 1000 centimeter cube किसके को लोता है 1 लेटर के है चलिए समस्दारी की बात यहां तक आगे बढ़ते है next topic पे sphere क्या होता है sphere basically आपने देखा ही होगा ball तो 3D shape जो अगर उसका हम front view देखें तो सरकाद ही देखेगा लेकिन होती क्या है 3D shape होती है जैसे football बगर है आपने देखा ही होगा तो objects like football volleyball ठीक है throw ball etc यह सब क्या होते है sphere की format में होते है sphere का volume क्या होता है 4 by 3 pi r cube यह मैंने नहीं दिया यह जिसने दिया था उसने बहुत calculation करके दिया था proof करना बहुत जादा time taken process है इसलिए directly याद रखेंगे कि volume of the sphere केतना होता है 4 by 3 pi r cube होता है ठीक है surface area of the sphere क्या होता है surface area total surface area जब भी surface area लिखा हो तो आप समझ जाएं कि total surface area है total surface area total surface area केतना होता है 4 pi r square होता है 4 pi r square कैसे होता है कैसे होता है यह बहुत lengthy process है but क्या हम इसको prove कर सकते है बिल्कुल कर सकते है 4 circle बनाएंगे pi r square radius के r radius के 4 circle बनाएंगे मानलो यह circle बनाएं इसकी radius कितनी है r तो इसका area हो जाएगा pi r square ऐसे 4 circle बनाएंगे इसके आगे की बात करते हैं questions पे question क्या कहते है find the surface area of a sphere whose volume is इतना ठीक है surface area पता करना है volume इतना है volume क्या होता है 4 by 3 pi r cube होता है 4 by 3 pi r cube volume होता है ठीक है और वो volume किसके एक वल है 4851 के एक वल है ठीक है अच्छा again pi का value नहीं है r cube that is equal to 4851 divided by 4 ठीक है जो यहाँ पे multiply में हो सब divide में चला जाएगा तो 4 divide में चला गया 3 multiply में चला गया pi भी divide में आएगा लेकिन pi की value 22 by 7 रख रहे है 22 by 7 तो 7 और उपर आजाएगा ठीक है जी और r cube मेरे पास as it is है ठीक है अब क्या करते है 11 से cancel करते है 11 2 जा 22 11 4 जा 44 बचेंगे 4 11 4 जा 44 फिर बचेंगा 1 11 11 जा 11 ठीक है तो basically यह 7 3 जा 21 है और यह 21 का square है 21 का cube उपर बन रहा है और नीचे 4 2 जा 8 which is 2 का cube which is equal to r का cube clear तो r cube is basically equal to 21 by 2 का whole cube right तो r की value r cube की value जो ना 21 by 2 का cube के equal है तो r की value यहां से निकल के आएगी 21 by 2 cm ठीक है जी कोशिश करें कि इसको divide करके decimals में ना ले जाया ना जब हमें यहां पर cube resolve करना है तो कोशिश करें इसको fraction में ही रखिया है ठीक है तो 21 by 2 cm मेरे पास यहां पर value आ गया है radius का किसका value आ गया है radius का मुझे क्या चीए था surface area ना तो basically यह बात कर रहा है total surface area की ठीक है तो total surface area हो जाएगा 4 pi r square ठीक है जी तो 4 pi r square मतलब 4 into pi के जिगए 22 by 7 into radius की जिगए 21 by 2 21 by 2 ठीक है जी इसको solve करना ज़्यादा tough task नहीं है 2 से divide करेंगे 4 को 2 times 2 से 2 cancel 7th रिजा 21 21 को 22 से multiply करेंगे क्या लगता है क्या आएगा 462 आएगा चेक कर लेते हैं 22 से यह फिर काम करते हैं और भी बढ़िया करते हैं multiplication का तरीका एक और देख लेते हैं 21 तरी सा कितना हुआ 63 है 63 आगया अब आप एक काम और करो 22 को ब्रेक कर लो 22 को ब्रेक कर लो 2 इंटू 11 में न 2 इंटू 11 में ठीक है 2 को 63 से all multiply कर लो तो 126 हो गया अब 126 को आपको 11 से multiply करना है ठीक है और किसी भी नंबर को 11 से multiply करना मतलब बहुत easy है न फेले 126 लिख लो फिर फिर फोड़ा सा एक place last से miss करते हुए 6, 2, 1 एक बार फिर से 126 लिख लो एड़ लो 6, 8, 3, 1 1386 आजाएगा मेरे पास surface area of sphere clear hope so समझ में आगी कहानी या तक चलिए आगे बढ़ते है न इसके बाद next क्या कहता है question on increasing the radius of a sphere by 10% find the percentage increase in its volume न दो तरीके देखेंगे इसके पहला तरीका अगर मान लो case 1 की बात करूँ starting में क्या था radius थी r radius कितनी थी r और volume था sphere का कितना 4 by 3 pi r cube ठीक है लेकिन बाद में पता है क्या हुआ बाद में radius को 10% increase कर दिया बाद में radius को 10% increase कर दिया ठीक है तो जब radius को 10% increase करेंगे तो case 2 बन जाएगा case 2 बन जाएगा case 2 में radius कितनी आ जाएगी पहले वाली radius plus उसी का 10% और तो 10% of r उसमें add हो जाएगा clear तो समझने वाली बात क्या है r plus 10% of r का मतला है 10 upon 100 into r ठीक है 0 से 0 cancel हो जाएगा ठीक है तो r plus r by 10 LC हम लेंगे तो यह जाएगा 10 r plus r 11 r by 10 हो जाएगा clear basically radius new radius यह जाएगा new radius और new radius जैसे 11 r by 10 हुआ आप इसको और भी अच्छा सोचो तो यह 1.1 r हो गया क्या हो गया 1.1 r हो गया ठीक है तो अगर आपसे new volume मांगा जाएगा new volume कितना है new volume हो जाएगा 4 by 3 by radius की जाएगा 1.1 r का whole q clear अब आपसे बूचा जाएगा कि कितना percentage increase हुआ कितना percentage increase हुआ कितना percentage increase हुआ तो यह समझी है आप कि अगर मैं new volume में से पुराना वला volume minus कर दूँँगा तो मुझे पता चल जाएगा कितना increase हुआ है ठीक है जी तो increase निकालना है तो new minus old कर देंगे ठीक है जी अच्छा जी तो new minus old कर देंगे तो new कितना है था 4 by 3 pi r cube 4 by 3 pi और 1.1 r का whole q बना यह है था minus old वाला कितना था 4 by 3 pi r cube अब दोनों में से क्या common ले लेंगे हम बच्चे 4 by 3 pi common ले लेंगे अगर तो यहाँ पर बचेगा मिर पास 1.1 r का whole q माइनस r का q ठीक है अगर आप इसमें थोड़ा सा और दिमाग लगा लें ठीक है जी कि sir इसको थोड़ा और resolve कर लें अगर हम तो 4 by 3 pi और r cube को बाहर निकालने हैं तो यह 1.1 का cube बाहर मतलब 1.1 का cube जो होगा वो कहां हर जाएगा last मेर जाएगा clear और अगर इस चीज़ को यहाँ पे भी note down करें अगर हम तो हमें यह पता लगेगा कि 4 by 3 pi r cube और 1.1 का whole cube यहाँ पे दिख जाएगा लग से 4 by 3 pi r cube अगर आप common ले लेंगे तो बचेगा 1.1 का whole cube minus 1 ठीक है इतना बच जाएगा अब आपको percentage increase चाहिए क्या चाहिए percentage increase percentage increase क्या होता है percentage increase होता है increase upon original increase upon original into 100 ठीक है कितना increase हुआ upon में original कितना है into में 100 तो बताओ increase कितना हुआ था इतना 4 by 3 pi r cube ठीक है जी और 1.1 का cube अगर आपको idea हो 11 का cube होता है 1331 1331 हना तो 1.1 का cube हो जाएगा 1.331 हना उसमें से 1 minus करोगे तो basically यहाँ पे 0.331 बचेगा और upon में original 4 by 3 pi r cube है ही जो कि आया ही cancel होने के लिए ऐसे है ना और multiply में 100 है तो जैसे ही 100 से 0.331 को multiply करोगे कितना आएगा 33.1 percentage है ना यह क्या हुआ है percentage increase हुआ है वैसे इसका करने का short मतलब या फिर में बोलू shortcut नहीं trick बोलूँ trick क्या होती है अगर किसी एक solid shape की edge जो होती है अगर solid shape ऐसा है जिसमें एक ही edge है ना जैसे एक ही dimension है जैसे इसमें radius होती है square में cube में सिर्फ edge A होती है जो single edge वाले solid shapes है ना उसमें अगर edge में जितना change आएगा edge में जितना change आएगा उसका cubic change किसमें आएगा, volume में आएगा उसका square change किसमें आएगा, किसमें आएगा, basically किसमें आएगा, surface area में आएगा clear, अब आप सोचेंगे सर, इसको कैसे apply करें पहले radius r थी, बाद में हो गई, कितनी, 1.1r, ठीक है ची 1.1r हो गई, ठीक है, तो radius r होते है, तो volume में radius का cube होता है volume में क्या होता है, cube हो जाता है radius का, तो कहीं न कहीं volume निकल के आता है 4 by 3 pi r cube, अगर 1.1r रहेगी radius, तो उसका cube करेंगे, तो basically यहां पे निकल के आएगा 4 by 3 pi r q ठीक है जी और 1.1 का q 1.331 ठीक है जी तो यहां से 1.331 जो हमें दिखेगा 1.331 जो हमें दिखेगा ये 1.331 में से अगर हम इस volume में अगर multiply में 1 लेके चलते हैं तो 1.331 में से अगर 1 less कर दें तो बचेगा 0.331 जो हमें बताएगा कि 33.1 percentage क्या है volume में change आएगा समझा है तो बहुत बढ़ी है नहीं तो long method भी अच्छा ही है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं हमिस्वेर क्या होता है बेसिकली अगर हम किसी एक plane के through center of sphere को cut कर दें किसी एक plane से sphere को cut कर दें उसके center से होते होए center से होते हैं उसको cut कर दें तो जो दो पार्ट बनेंगे ना each of the part is called a hemisphere हर एक पार्ट को hemisphere बोलेंगे अगर sphere का total surface area 4 pi r square था तो यह जो hemisphere बनेगा इसका यह बाहर बाहर वाला जो area होगा यह कितना होगा 4 pi r square का half यह नहीं कितना 2 pi r square basically उसको बोलते है curved surface area of hemisphere तो क्या hemisphere में flat surface area भी होता है बिल्कुल होता है जैसे ही काटोगे तो यह उपर वाला जो circle बनेगा यह तो flat ही होगा यह उपर वाला circle बन रहा है यह क्या होगा flat होगा यह वाला surface क्या होगा flat surface होगा और यह circular है तो इसका area भी कितना होगा? pi r square तो flat surface area pi r square curved surface area 2 pi r square तो total surface area of hemisphere जो होगा हो कितना हो जाएगा 3 pi r square हो जाएगा और volume क्या होगा hemisphere का जो sphere का volume था 4 by 3 pi r cube उसका just half यारी कितना volume of hemisphere 2 by 3 pi r cube बना कितना होगा 2 by 3 pi r cube चलिए आगे बढ़ते हैं next point पे बात करते हैं question क्या कहते है find the volume curved surface area तो क्या करेंगे पहले volume calculate कर लेते है volume होता है 2 by 3 pi r cube 2 by 3 pi r cube तो हो जाएगा यहाँ पे 2 by 3 ठीक है जी pi की जगे 22 by 7 और radius की जगे पे क्योंकि diameter 7 cm है तो radius कितने निकल के आएगी है हमारे पास में radius निकल के आएगी 7 by 2 यहाँ से पता चल जाएगा कि radius कितना है 7 by 2 है तो 7 by 2 पूट करेंगे 7 by 2 into 7 by 2 into 7 by 2 cube है तो 3 times लिख दिया clear okay now 2 से 2 cancel 2 से 22 को 11 times cancel 7 से 7 cancel और कोई cancel हो रहा है चाहता ही नहीं है कोई cancel होना 7 7s अ कितना होगा 49 49 को 11 से multiply करेंगे तो 49 को spacing करके add करेंगे तो 9 9 plus 4 कितना होगा 13 3 1 5 5 39 हो जाएगा divided by कितना हैगा 6 आएगा 6 से divide करेंगे तो 6 8 सा 48 बचेंगे 5 6 9 सा 54 over 4 by 6 ना ऐसा कुछ centimeter cube volume हो जाएगा ठीके जी अगर बात करें curd surface area की curd surface area कितना होगा 2 by r square तो 2 into pi के जगे 22 by 7 into radius के place पे कितना रखेंगे 7 by 2 into 7 by 2 ठीके जी अच्छा जी 2 से 2 cancel 2 से 22 को 11 times cancel 7 से 7 cancel 11 समझा 77 centimeter square क्या आजाएगा curd surface area आजाएगा ठीके यहां तक समझ में आगया आप देखो कि सर आप तो उडाते जा रहे हो बिल्कुल उडाते जा रहे हो तो बेटा इस चेप्टर में कुछ है ही नहीं है इस चेप्टर में है formula याद होने चाहिए calculation में आपका हाथ थोड़ा से strong होना चाहिए मतलब आपकी अप्रोच give up वाली नहीं होनी चाहिए give up वाली अप्रोच नहीं है तो आराम से पूरे question बनेंगे ठीक है आपके total surface area of अगर बात करूँ में किसकी hemisphere गी तो 3 pi r square तो 3 into pi की जग़े किता रखेंगे 22 by 7 into radius की जग़े वही 7 by 2 7 by 2 ठीक है जी तो 7 से 7 cancel 2 से 22 को 11 times cancel 11 7 सा 77 77 का 3 times 70 का 210 होता है और 7 का 21 तो 230 बना जाएगा divided by 2 तो यह हो जाएगा 115.5 cm square है यह total surface area हो जाएगा समझ में आगी बात चलिए आगे बढ़ते हैं next point की तरफ क्या कहता है next point the water for a factory is stored in a hemispherical tank whose internal diameter is 14 meter ठीक है the tank contains 50 kiloliter water already है उसमें पहले से 50 kiloliter water बड़ा होगा है ठीक है और उसका हमें diameter 7 meter पता है तो radius तो 7 meter हो जाएगी diameter 14 है तो radius किती हो जाएगी 7 meter centimeter में चेंज करें तो 700 centimeter हो जाएगी ठीक है ओके आप चाहें तो meter में भी रख सकते हैं ठीक है जी हब की choice है ठीक है आगे क्या करना है water is pumped into the tank to fill it to its capacity इसको पूरा भरना है 50 kiloliter water पहले से हो उसमें उसको पूरा भरना है हमें तो question पूछ रहा है कि कितना volume of water इसमें और डालना पड़ेगा कितना पानी और इसमें बेजना पड़ेगा ठीक है तो सबसे पहले चीज is volume of hemisphere निकाल लो ठीक है जी तो 2 by 3 आई की जगे और वही 22 by 7 ठीक है और radius का cube है यहीं 7 into 7 into 7 ठीक है जी meter cube में लेके चल रहे है हम इसको 7 से 7 cancel हो जाएगा और 3 तो cancel हो नहीं रहा मान ही नहीं रहा ठीक है कोई बात ही मत मानने दो 7 से 49 49 को 11 से करेंगे 5 39 होता है 5 39 का double कर लो 5 का double 10 39 का 78 तो 1078 हो गया उसका भी double करना है 1078 का double 78 का double होगा 156 और 10 का 20 तो 20 into 176 तो basically हो जाएगा 2176 है ना अपन में 3 है इतना meter cube हमारे पास क्या है available है क्या तोटल volume इस hemisphere का इतना है ठीक है अब इसको change कर लेते हैं हम लीटर में ना capacity अगर पूछा जाए capacity अगर पता करें कि कितनी capacity है इसकी है तो 2176 अपन में 3 और meter cube की जगए 1000 लेटर कर दो ठीक है मतलब मतलब क्या हुआ यह क्या हुआ असर है तो बेटा 1 meter cube का मतलब होता है 1000 लेटर ठीक है जी सेंटेमेटर कुग का मतलब कितना होता है उसका मतलब 1 लेटर होता है तर ऐसा क्यों क्यों कि सेंटेमेटर बहुत चोटी unit है तो सेंटेमेटर क्यूब और चोटा हो जाएका ठीक है 3 3 आएगा ठीक है जी तो basically यहां पर decimal लगना चीए था लेकिन thousand से multiply किया तो यहां पर decimal लगेगा इतना लेटर क्या है इसकी capacity है आपको question में पहले से पता है already कितना water उसमें 50 kilo liter पहले से water है ना 50 kilo liter का मतलब है 50,000 liter पानी पहले से है उसमें और हमें कितना और एड़ करना है यह ह पता करना है ठीक है इसके बाद क्या करेंगे हम इसके बाद हम करेंगे water required to volume of water volume of water अच्छा यह वाल्यूम पूछ रहा है हमसे लिटर्स में तो जानना नहीं चाहरा बट अगर यह लिटर्स में जानना नहीं चाहरा तो किलो-इटर का मतलम मेटर क्यूब यह होता है, विछ फञू वीच है तूप 5 मेटर क्यूब है, पानी पहले से उसमें अवेलेबल है, volume of water to fill, that is equal to हो जाएगा, पहले से इतना volume of water है, हमारे पास, उसमें इतना है, हमें कितना चाहिए है total, इतना चाहिए, 2176 2176 अपान 3 इतना मीटर क्यूब चाहिए और पहले से कितना है 50 किलो लिटर है न यह निए 50 मीटर क्यूब वाटर पहले से उसमें अवैलेबल है माइनिस करतो तो वाल्यूम आ जाएगा ठीक है इसमें हमने डिवाइड अभी भी किया था 725.3 आएगा 725.3 आएगा उसमें से माइनिस करतेंगे 50 तो कितना आ जाएगा मेरे पास 675.3 यह न इतना मीटर क्यूब वाटर उसमें और एड़ करना है आप चाहें तो लिटर समें पहले आन से निकाल सकता है कि इसमें से 50,000 लिटर माइनिस करो उतना पानी और चाहिए ठीक है खुप सो एगोशिन आपको अच्छे समझ में आ गया होगा चलिए अगली बात करते हैं होलो हेमिस्फेर क्या होता है आप यह समझें कि बहार से तो लगे कि यह हेमिस्फेर है लेकिन उस हेमिस्फेर के अंदर एक और हेमिस्फेर हो जो क्या हो एर उक्यूपाइड हो मतलब छोटी सी बात है समझने वाली कि जो जगे खाली होती उस जगे खाली कभी मुत बोलना वो खाली नहीं होती है उसमें एर उक्यूपाइड होती है जैसे मैं इस रूम में हूँ इस room में मेरे अलावा बाकी सारी जगे खाली नहीं है बाकी सारी जगे air है क्या है? air है अगर air नहीं होती तो मैं सांस कहा से लेता तो air पहले से उसमें available है मैं इधर move करूँगा तो air जो इस तरफ थी वो इधर आ जाएगी ना displace होगे क्योंकि air को displace करना बहुत असान है इसलिए हम उसको उसकी परवाई नहीं करते है तो problem वाली बात सिर्फ इतनी सी है आप यह समझें कि hollow hemisphere क्या होता है hollow hemisphere basically हमिस्वेर जिसके अंदर एक और hemisphere और उसके अंदर क्या है उसके अंदर air है उसके अंदर क्या है air है तो basically अंदर वाला hemisphere air occupied है बाहर वाला material से बना हुआ है ठीक है तो क्या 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 इस type के question कैसे होंगे समझने वाली बात सिर्फ इतनी सी है कि अगर किसी plane के थुरू आप hollow sphere को sphere जो की hollow हो अंदर से sphere के अंदर air occupied sphere हो उसको अगर आप cut करो center से two equal parts में तो basically each of the part is called hollow hemisphere ठीक है तो करना क्या होता है अंदर वाली radius को हम बोल देते है small r और बाहर वाली जो radius होती है उसको हम बोल देते है capital r ठीक है inner radius को small r बाहर वाली radius को capital r ठीक है inner radius को small r बाहर वाली radius को capital r भाहर वाली radius is external radius ठीक है तो ऐसा करने के बाद में अगर आप से कोई पूछे inner inner curved surface area तो hemisphere का curved surface area 2 pi r square होता है आपको पता है तो inner curved surface area 2 pi r square radius छोटी वाली लोगे तो small वाला आजाएगा अंदर वाले का आजाएगा अगर आप बड़ी radius लोगे यानि capital r लोगे तो outer curved surface area आजाएगा 2 pi capital r square clear यह formula आपको समझ में आने चाहिए अच्छा इसमें और भी कोई surface है इसमें एक flat surface है यह वाला जो मैं color करके आपको बता रहा हूँ आप try करें कि आपको यह चीज click हो यह वाला जो area है न बचे यह area जो है यह basically क्या है flat surface area क्या है flat surface area है ठीक है और इस flat surface area को अगर आपको calculate करना है तो आप क्या करोगे बाहर वाले circle की area में से अंदर वाला circle का area minus कर दो क्योंकि बाहर वाला circle में से अंदर वाला circle देखना है, flat surface area कितना हैगा flat surface area आ जाएगा, pi capital r square, यह बड़े वाले circle का area इसमें से छोटे वाले circle का area minus करोगे यह नहीं, pi small r square minus करोगे ठीके जी, तो आ जाएगा हमारे पास में यह area of ring basically यह ring होती है, हना two concentric circles के between वाला area तो यह pi capital r square minus pi small r square मैं calculate कर सकते हैं अगर मुझसे कोई पूचेगा, curved surface area of the hollow hemisphere USTIN tow वाला curved surface area पुचेगा तो बाहर वाला curved surface area प् póस अंदर वाला curved surface area दोनों मैं क्या कर दूँए add कर दूँए, clear, लेकिन अगर मुझसे कोई पूचेगा, total surface area of the hollow hemisphere तो मैं क्या करूँँगा inner curved surface area, outer curved surface area और flat surface area, तीन हो क्या कर दूँगा? add कर दूँगा, आप सोचो आप 2 pi capital R square और 1 pi capital R square, दोनों positive हैं ये दोनों तो add हो जाएंगे, तो आ जाएगा 3 pi capital R square, ठीक है? और 2 pi small R square plus का है और 1 pi small R square minus का है तो ये दोनों change हो के क्या हो जाएगा? 1 pi R square plus का बच जाएगा, clear? तो आपको ये समझ में आए कि 3 pi capital R square plus pi small R square, ये क्या हो जाएगा? total surface area of hollow hemisphere हो जाएगा, ठीक है? अगर बात करें volume of the material used in hollow hemisphere अगर आप से कोई पूछे किस hemisphere, hollow hemisphere को बनाने में जो material used हुआ है उसका volume क्या होगा? तो आप क्या करिए बाहर वाले hemisphere का volume निकाल लीजे which is 2 by 3 pi capital R cube ठीक है? उसमें से आप अंदर वाले hemisphere का volume इसलिए minus कर दीजे क्योंकि उसमें कोई material use ही नहीं हुआ उसमें use हुआ है air, क्योंकि वो air occupied है उसमें material नहीं लगा है उसमें air लगी हुई है तो air occupied जो चीज है उसका volume थोड़ी count करोगे आप तो 2 by 3 pi r cube आपने क्या कर दिया? इसमें से minus कर दिया दोनों में से common लिया 2 by 3 pi तो bracket में बच जाएगा capital R cube minus small r cube आपको यह समझ में आता है तो बहुत ही बढ़िया चलिए आगे बढ़ते है next point पर बात करते है ठीक है? question पर बात कर लेते हैं the internal and external diameters of a hollow hemispherical vessel are 20 cm and 28 cm respectively diameter गिवन है internal diameter 20 है तो internal radius कितनी हो जाएगी? 10 cm हो जाएगी और external diameter जो है वो अगर 28 है तो external radius हो जाएगी 28 by 2 यानि कितना? 14 cm हो जाएगी clear? इसके बाद की बात यह है find the cost of painting the vessel all over at 35 पैसा पर cm2 उस vessel को हर जगे paint करना है हर जगे paint करना है मतलब जो जो हिस्सा उसका दिख रहा है हमें वो सब paint करना है वो सब क्या करना है? paint करना है तो छोटी सी बात यह सोचो क्या हमें इसका TSA of hollow hemisphere लगाना है? बिल्कुल वही formula लगाना है TSA of hollow hemisphere कितना हो जाएगा? समझने वाली बात सिर्फ इतनी सी है कि hollow hemisphere का total surface area होता है 3 pi capital R square ठीक है जी? 3 pi capital R square plus pi small r square अब भी थोड़ी तरह पहले बताया था दोनों में से क्या common ले ले है? pi common ले लेते हैं तो 3 into capital R square है नी? 14 का square plus में small r square है नी? 10 का square कोड़ परिशानी यहां तक नहीं होनी चीए 14 का square कितना होता है? 196 196 का 3 times 19 का 3 times 570 होता है 190 का 3 times 570 हो जाएगा 6 का हो जाएगा 18 570 और 18 588 और 10 का square 100 तो basically हो जाएगा यह 688 pi हाना? यह हमारे पास हो गया cm square क्या? इसका total surface area हाना? अब cost of painting चाहिए आपको cost of painting हाना? cost of painting क्या है? cost जो होता है ना? वो हमेशा area multiply rate के एको लोगा area multiply rate के एको लोगा ना? area कितना है? 688 हाना? pi के जगे 22 by 7 डाल दो आप rate of painting क्या है? 35 पैसा पर cm square ठीक है? तो पैसे इसको रूपे में change कर लें हाना? बहुत छोटी बात नहीं हो जाएगी तो पैसे को रूपे में change करेंगे तो यह 35 अपान 100 रूपीज हो जाएगा clear? पर cm square है ना? तो क्या किया? 7 से 35 को 5 times cancel किया ठीक है जी? ओके और 5 से 10 को 2 times cancel 5 से 100 को 20 times cancel किया 22 11 times 2 से cancel किया और 20 को 10 times cancel किया 2 से ठीक है? इसके बाद 11 को 688 से multiply करना है तो 688 को 11 से multiply करने का मतलब ना? 1 place displace करके add कर लेते हैं ठीक है जी? तो यहाँ पर हो जाएगा 8, 8, 8, 16, 6, 1 और 5, 7 7, 5, 6, 8 ना? और 10 का divide और करना है तो एक dessert छोड़ के dc में लगा देंगे तो 756.8 इतना पैसा अगर जेब में हो ना? तो paint कराने की सोचो और रहने दो ना? अभी अगले साल देख लेंगे तो जिसको मतलब डिलेटेट भी पढ़ना है क्योंकि उसको पता है कि 9th में तो चलो ठीक है अगले साल कौन सा COVID है ना? अगले साल तो सब ठीक होई जाएगा बिल्कुल सब ठीक हो जाएगा ना? तो उसके बाद क्या करना है उसके बाद तो पूरा पढ़ना ही है 10th क्लास का पूरा स्लेट वहाँ पे तो क्यूब और क्यूब और क्यूब और सिलिंडर तीनों आपका वेट कर रहे होंगे यह 9th में नहीं पढ़ गया है आप देखते हैं इसको ना? तो हम तो पढ़के चलेंगे चले, बात करते हैं क्यूब और क्यूब की ना? A solid bounded by 6 rectangular faces इस called a cuboid है ना? एक 6 rectangular faces से enclosed जो एक solid होगा that is basically called a cuboid ठीक है? खास बात क्या होता है? Example देख लो आप matchbox, chalkbox, brick, tile, book यह सब क्या है? क्यूब और क्यूब और faces हैं है ना 12 उसके अंदर ages है ठीक है और 8 vertices है एट क्या है vertices है clear अब आप समझें कि अगर क्यूबाइट की dimension की बात करूँ अगर यह dimension L है यह dimension अगर breadth है और 3rd वाली यह dimension कितनी है height है तो basically आपको पता है 6 जो rectangular faces होंगे उन में से 2 rectangular faces ऐसे होंगे जो बिल्कुल हमेशा congruent होंगे हर जने का एक उसका भाई होगा जैसे जो base में जो यह वाला face है यह किसके congruent लगता आपको यह बिल्कुल इसके congruent होगा तो मतलब जितना area यह नीचे वाले surface का होगा उतना ही उपर वाले का होगा आपको पता है नीचे rectangular face है उसकी एक side L है दूसरी side B है तो उसका area LB होगा तो जो first का area LB है तो roof का area भी LB ही होगा तो उपर वाले face का area भी LB होगा तो LB प्लस LB 2LB आ गया ठीक है ऐसे ही इस वाले face की बात करूँ तो यह face जो है इसका area हो जाएगा BH तो इधर वाले face का area of cubite जो होता है वो होता है two times LB plus BH plus LH होता है अगर बात करें lateral surface area of cubite की तो lateral surface area में हम first और roof को count नहीं करते हैं सिर्फ 4 दिवारों का area calculate करते हैं तो अगर first और roof यानि LB और LB यह दोनों को हटा दे तो अगर मेरे पास सिर्फ 2BH और 2LH होता तो दोनों मैंसे मैं 2 और H common लेता है ठीक है और bracket में B plus L बच जाता है तो मैं लिख देता कि lateral surface area of cubite होता है two times L plus B into में कितना H ठीक है अगर बात करें volume of the cubite की तो volume of cubite होता है L into B into H क्या होता है L into B into H मतलब कैसे base का area कितना है L into B और उसी base को हमने H height तक raise किया है उसी base को हमने H height तक कहां किया है raise किया है तो simple सी बात है L B ही H height तक raise होगा area of base into height is the formula of volume तो L B into कितना करेंगे height H तो L into B into H basically the volume of cubite आगे बात करेंगे diagonal की diagonal of cubite क्या होता है तो समझें आप diagonal of cubite क्या होता है diagonal of cubite basically आप ये समझें कि किसी एक cubital room में हम जो maximum length rod रख सकते है न जो maximum length की rod हम किसी एक cubital room में कैसे रख सकते है अगर मैं आपसे कहूँ कि ये जो point है ये point A है ठीक है अगर मैं यहां से यहां तक रखूँगा वो maximum length rod होगी या यहां से यहां तक रखूँगा वो maximum length rod होगी तो basically आप बोलेंगे A से आप सर B तक रखेंगे वो maximum length वाली rod होगी ठीक है उसकी length कैसे calculate करें तो उसकी length calculate करने के लिए पहले आप क्या करो ये length calculate करो जो green line बनी हुई है ठीक है तो basically green line जो है वो नीचे बनने वाले right angle triangle में hypotenuse है जिसकी एक side L और एक side B है तो basically green वाले hypotenuse की length हो जाएगी root में L square plus B square ठीक है और यहाँ पर height h weight कर रही है तो in situation में green line के उपर perpendicular है height तो जो triangle A, C, B बन रहा है इसमें अगर pythagoras लगाओगे तो base square plus perpendicular square यहाँ रूट of L square plus B square का square करोगे plus h का भी square करोगे तो basically हमारे पास निकल के आएगा कि L square plus B square plus h square जो होगा वो किसके करो जाएगा A, B square के करोगा तो यहाँ से maximum length of rod maximum length rod which can be kept in a cuboidal room वो निकल के आएगा और वो कितना होगा A, B equals to root में L square plus B square plus h square होगा ठीक है जी और यह क्या होगा किसको represent कर रहा होगा यह A, B represent कर रहा होगा diagonal of the cuboid को इसको diagonal of the cuboid को represent कर रहा होगा cuboid का diagonal मतलब ऐसी length of rod जो maximum हो नो एक सबसे बड़ी से बड़ी length की rod जो हम एक room में रख सकते हैं कैसे रख सकते हैं वो आप जिस room में बैठे हैं उसमें बैठ के सोच सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं next point पर बात करते हैं find the volume total surface area and lateral surface area of a cuboid जिसकी length 15 meter breadth 12 meter और height 4 meter ठीक है तो L है 15 ठीक है जी breadth है 12 ठीक है और height है 4 meter clear अगर ऐसा है अगर कैसा है अगर ऐसा है तो समझने वाली बात सिर्फ इतने इसी है कि total surface area तो कितना होगा total surface area का formula होता है 2LB plus BH plus LH clear formula लगा देंगे ठीक है जी तो 2 times हाना 2 times ठीक है जी L into B करेंगे 15 into 12 हाना 15 into 12 मेरे हाँ कितना होता है 180 होता है plus B into H हाना 12 into 4 कितना होगा 48 फिर L into H तो 15 into 4 कितना होगा 60 होजाएगा बिल्कुल सही 60 और 180 240 होजाएगा 240 में 48 add करेंगे तो 288 होजाएगा basically 288 का double जो होता है वो होता है 576 cm2 सारी dimension में है तो मीटर स्क्वार आजाएगा अगर lateral surface area की बात करें तो वो होता है 2 into L plus B into H clear formula अगर याद है तो chapter बहुत असान है तो 2 into L plus B है ना L plus B है ना क्या लगता है 15 plus 12 कितना हो जाएगा 27 into height कितनी है height है 4 ठीक है जी 4 हना तो 27 का 4 times होता है 108 का double होता है 216 तो 216 m2 यह क्या हो जाएगा lateral surface area हो जाएगा अगर बात करें volume की volume का formula क्या होता है L into B into H ठीक है बिना time waste किये L into B into H L का value 15 B का value 12 L और H का value 4 है ना तो 15 into 4 60 हो जाएगा तो 720 m3 क्यूब हो जाएगा volume clear यहां तक की कहानी समझ में आती है आगे बढ़े है बिल्कुल बढ़ते हैं आगे ठीक है चलिए question कह रहा है how many how many bricks will be required to construct a wall 13.5 m2 long 6 m2 high and 22.5 cm cm है ना धोका बोलते है इसको क्या बोलते है धोका बोलते है ना दो चीज़े मिटर में देगा एक चीज़े सेंटिमीटर में देदेगा ताकि गलत करो ना कितनी bricks required है इस wall को बनाने में अगर हमें यह given है कि एक brick का measure है 27 cm x 12.5 cm x 9 cm इदा सा तरीका है बड़े वल्यूम में छोटे वल्यूम का डिवाइड कर तो पता चल जाएगा कि छोटे वल्यूम वाली कितनी चीज़ें चाहिए ठेके तो वल्यूम आफ वल्यूम आफ bricks in wall wall के अंदर जो bricks आएगी उनका volume क्या है अपान में वाल्यूम आफ वन ब्रिक का डिवाइड कर दो ठेके जी क्योंकि देखो wall बननी किसे है brick से भी बननी है तो वाल्यूम आफ ब्रिक इन wall कितना होगा wall का वाल्यूम निकाल लो basically wall का वाल्यूम निकाल लो ठेके तो wall में अगर देखा जाए तो length है 13.5 cm नहीं मीटर है 13.5 मीटर है उसको cm में change करो cm में change करना मतलब 100 से multiply करना 13.5 को 100 से करोगे तो 1350 हो जाएगा इतना cm into यह तो length होगी breadth कितनी है 6m नहीं breadth इतनी है 22.5 cm तो वह cm में ही है तो उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है और height कितनी है 6m है तो 600 cm हो जाएगा और ऐसा cm में change क्यों किया हमने बच्चे क्योंकि brick का dimension है वह है cm में 3 तो क्यों न छोटे को बड़े में change करो उससे बड़े है ना बड़े को ही छोटे में change करो ना छोटे के हिसाफ से बड़े adjust कर ले तो कोई कलेश ही नहीं है हाँ या ना चली बात करते हैं आगे तो length into bread into height यहाँ पर denominator में मैंने लगा दिया अब आप क्या करते हो 27 से इसको cancel करोगे 5 times और 0 as it is ठीक है और point यहाँ से बड़ा दो point यहाँ से बड़ा दो 10 उपर वाले का नीचे नीचे वाले का उपर 10 से 10 cancel 25 5s हा 125 25 9s हा 225 ठीक है 9 से 9 भी उड़ा दो ठीक है जी 5 से 600 में डिवाइड करतो 120 आ जाएगा तो basically आ जाएगा 120 into 5 हाना 120 into 50 120 into 50 है ना कितना होगा 12 5 सा 60 और 3 0 है 2 0 पार है as it is हना तो यह हो जाएगा 6000 6000 6000 ब्रिक्स चाहिए हमें इस particular wall को बनाने के लिए ठीक है question आपको समझ में आगया होगा चलिए आगे बढ़ते है ना next point पर आगे बढ़ते है हम ठीक है जी ठीक है cube क्या होता है आप समझे cube क्या होता है basically a cuboid whose length breadth and height all are equal then it is called a cube ठीक है अगर किसी cuboid के length breadth height तिनों सेम हो जाए मतलब length भी a unit हो जाए breadth भी a unit हो जाए और height भी a unit हो जाए clear तो उस particular situation में उस 3D shape को हम एक specific नाम देते है cube हो गया clear तो अगर cube बन गया है cube basically dice, ice cube और sugar cubes यह आपको पता होगा ही होगा ठीक है अगर each as of cube को हम side of cube side of cube अगर a है तो total surface area of cube 6a square हो जाएगा 6a square ऐसा क्यों होगा length breadth and height जब तीनों सेम हो गई तो हर एक face जो होगा square बन जाएगा square आपको पता है अगर square की side a है तो एक square का area a square तो यहाँ पे अगर देखा जाए 6 faces तो 6 square area 6a square हो जाएगा तो total surface area 6a square अगर lateral surface area की बात करूँ वह होता है area of 4 walls तो 4 walls का area 4a square हो जाएगा अगर volume की बात करूँ volume of cube तो होता है area of base into height base का area a square उसको a height तक raise किया तो a square into a कितना आ जाएगा a cube आ जाएगा diagonal की बात करूँ तो जो root में diagonal of cube था l square plus b square plus h square इसमें l b और h तीनों की जगे अगर a a a रख दूँगा तो a square plus a square plus a square plus a square हो जाएगा 3a square 3 का square root निगलता नहीं है a square बाहरा के बाट जाएगा तो यह हो जाएगा root 3 times a है root 3 times a this is the diagonal of cube ठीक है आगे बढ़ते हैं next बात करते हैं find the volume total surface area and letter surface area of a total surface area and the length of diagonal of a cube जिसकी edge कितनी है 20 cm ठीक है तो सबसे पहले solution में अगर a का value 20 है ठीक है जी तो मैं सबसे पहले पूछूँँगा volume volume हो जाएगा 20 का cube ठीक है जी a का cube यानि 20 का cube कितना हो जाएगा 8000 cm cube ठीक है volume निकल गया calculation बहुत असान हो जाएगी आगे total surface area की बात करें अगर हम तो total surface area क्या होता है बच्चे 6a square ना तो 6 into a square यानि 6 into 20 का square 6 into 20 का square 400 which is equal to 2400 cm square ठीक है अगर बात करें curved surface area की curved surface area क्या होगा 4a square होगा ना तो 4 into a square मतलब 20 का square यानि 400 400 for the 1600 ठीक है 1600 cm square हो जाएगा clear अगर मैं बात करूं diagonal की तो diagonal की length क्या होगी diagonal की length होती है root of 3 times a है ना तो जाएगा root of 3 times 20 तो basically आप बोलो के 20 root 3 हो गया 20 root 3 cm diagonal की length होगी 4 चीज़ें हमें समझ में आ गई होगी चलिए आगे बढ़ते हैं next question क्या गया रहे how many square sheet of colored paper of side 30 cm would be required of side 30 cm would be required to cover a wooden box having length breadth height as 90 cm 60 cm 30 cm respectively कितनी square sheet colored paper की जिसकी side 30 cm हो required होगी cover करने के लिए wooden box को तो basically एक wooden box है जिसकी length breadth height तीनों हमें पता है और उसे हमें बाहर से cover करना है यानि उसका surface area जो है न वो ढखना है तो basically आपको पहले TSA of क्या निकालना है cuboid निकालना है ठीक है जी और उसमें area of one sheet का divide कर देना है area of one one sheet का divide कर देना है total area में अगर one sheet के area का divide कर दो के तो पता चल जागा कितनी sheet चाहिए है तो total surface area cuboid का क्या होता है 2 into lb plus bh plus lh 2 into l into b करूंगा 19 into 60 क्या लगता है 960 54 00 as it is plus 60 into 30 करूंगा 1800 हो जाएगा बहुत बढ़िया and 30 into 90 करूंगा 2700 हो जाएगा ठीक है जी और divided by area of one sheet हो जाएगा square sheet है कैसी sheet है square sheet है square का area होता है side into side 30 into 13 denominator में वेट कर रहा है ठीक है जी कोई बात नहीं 2 as it is 18 कितने होते है 27,8,35,45 45 में 54 add करेंगे तो भी यह 99 आता हो दिख रहा है ठीक है जी divided by 30 into 30 हो जाएगा 900 दोनो zero cancel कर दी है 9 से 99 को 11 times cancel किया 11 twos are 22 22 sheets चाहिए तो option b's the correct answer चलिए आगे बढ़ते है next point पे ठीक है hope so आपको इस समझ में आ गया होंगे चलिए I think last topic है यह Cylinder में बात कर लेते है solids like circular pillars circular pipes circular pencils measuring jars और अगर मैं बात करूँ road roller यह सब क्या होते है cylindrical shape होती है basically अगर एक rectangle को उसकी length या breadth के along अगर rotate कर दें तो क्या बनेगी कौनसी solid shape बनेगी cylinder बनेगा right circular cylinder cylinder नहीं right circular cylinder आप यह सोचें कि क्या यह भी एक cylinder है बिलकुल यह भी एक cylinder ही है पर हमें जो class 9th में पढ़ना है वो है right circular cylinder ठीक है right circular cylinder मतलब जिसका top face और bottom face है दोनों को join करने वाला जो line हो वो base के perpendicular हो perpendicular हो तो ऐसा cylinder जो होगा उसको right circular cylinder बोलेंगे उसी के बरे में बात करेंगे तो इसका curved surface area जो होता है पूरी length है यह पूरी length हो जाएगी 2pi आ रहा ठीक है जी और अगर इसको यहां से काटके पूरी को सीधा करते है flat paper करते है या फिर आप A4 size की sheet को अगर fold करके देखोगे तो वो भी cylinder बन सकता है थोड़ी देर के लिए जैसे ही छोड़ोगे वापस flat paper हो जाएगा तो जैसे ही एक A4 size sheet को fold करते हैं तो वो cylinder की shape ले लेता है तो हमें यहां पर समझने की ज़रुत है कि वापस उसको अगर unfold करें और straight forward उसको एक sheet बना दे फिर से तो यह समझने वाली बात है कि यह जो folded part था यह जो की 2 pi r है वो straight हो जाएगा ना क्या हो जाएगा बिल्कुल straight हो जाएगा clear क्याना ऐसा कुछ हो जाएगा clear तो यह length हो गई 2 pi r और cylinder के लिए यह वाली dimension जो होती है height ठीक है तो यह हो गया height clear तो अगर आपसे पूछा जाए कि इस पूरे area के बारे में क्या बता सकते हो तो यह rectangle बन गया length into breadth करो आ जाएगा curved surface area तो 2 pi r को h से multiply कर देंगे 2 pi r को किस से multiply कर देंगे h से तो क्या आ जाएगा मेरे पास में इसका cylinder का curved surface area आ जाएगा clear curved surface area 2 pi r h होता है उसके बाद अगर आपसे पूछा जाए नीचे वाले circle का area तो कितना बोलोगे pi r square उपर वाले circle का area भी तो वह भी कितना होगा pi r square plus pi r square कितना होगा 2 pi r square तो curved surface area जो 2 pi r h था cse जो था उसमें अगर आप flat surface area यानी 2 pi r square add कर दें तो क्या बन जाएगा यह बन जाएगा total surface area टेके जी total surface area of cylinder जो होता है वो था है 2 pi r h plus r 2 pi r bracket में h plus r clear आगे volume की बात करें volume of cylinder वही area of base into height circular base है circle का area pi r square उसको कितनी height तक raise किया है h height तक volume हो जाएगा pi r square into h pi r square into h ठीक है तो pi r square h is the volume of the cylinder ठीक है अब बात कर लेते हैं अगली ठीक है अगली बात कर लेते हैं इसमें ठीक है जी ओके तो question देखते है question क्या कहते है how many cubic meters of earth must be dug out to sink a well 14 meter deep and having radius of 4 meter हना depth कितनी है h है 14 meter ठीक है और radius कितनी है radius है 4 meter ठीक है अगर ऐसा है तो कितनी अर्थ बाहर आएगी ठीक है सबसे पहला काम तो यह कर लेते हैं कि एक यहां पे रेंडम सा shape बना लेते हैं आप यह समझें कि मुझे जमीन पे क्या करना है एक well dug करना है मैं नहीं करूंगा बंदे बुलाऊंगा यह सब करने के लिए ठीक है जी इसा कुछ ठीक है और इस में से जो अर्थ बाहर आएगा उसका हम कुछ न कुछ आग्र करने वाले हैं वह हम बात की बात है पहले देख लेते हैं कितनी अर्थ बाहर आएगी तो volume of earth टिकन आउट सायड है ना 4 into 4 into h की जगह पर कितना आएगा 14 7 से 14 को 2 times cancel किया 2 4 सा 8 8 4 सा 32 32 सा 64 64 64 64 का 4 64 and 6 हो जाएगा 70 to 704 meter cube इतना volume of earth बाहर आएगा इस well से ठीक है आगी question क्या कहता है if the earth taken out is spread over a plot of dimension this into this हना what is the height of the platform so formed यह जो volume निकला है ना इसको एक बाहर एक plot है ना साइड में एक plot है उसकी length breadth हमें पता है इसके उपर पूरी earth को निकाल की यहाँ पर spread कर दिया है इसके क्या कर दिया spread कर दिया तो आपको पता है जब भी इस पर कोई earth spread करेंगे तो definitely हना earth spread करने के बाद में कुछ ऐसा दिखेगा आपको कुछ ऐसा आपको दिखेगा clear और वो कुछ ऐसा दिखेगा मतलब आप यह समझो कि यह length थी 25 meter हना और bread थी कितनी 16 meter ठीक है जी और मैंने जो earth डाली वो h height तक डाली कितनी मतलब यह जो पूरी अर्थ थी वो उस पर बिचा दी और बिचाने के बाद में उसकी height कितनी होगी h meter होगी है लेवल h meter उपर आ गया clear और लेवल अगर h meter उपर आ गया तो समझने वाली बात सिर्फ इतनी इसी है कि इस cuboid का जो volume होगा यह जो cuboid बना है इसका जो volume होगा वो इसमें से निकलिवी अर्थ के volume के equal होगा ठीक है तो basically l into b into h जो होता है वो किसके equal होगा 704 meter cube के equal होगा ठीक है l कितना है 25, breadth कितनी है 16, h कितना है पता नहीं that is equal to 704 h equal to 704 के upon में 25 into 16 ठीक है तो पता है दिमाख वाली बात सिर्फ इतनी है कि 4 से इसको divide करो 4, 4 सा 16 और 4 से उपर वाले को divide करो 4 बन्सा 4 ठीक है बचेगा 3, 4 से बन्सा 28 बचेगा 2, 4, 6 सा 24 ठीक है इतना करने के बंद में 25, 4 सा कितना हो जाएगा 25, 4 सा 100 हो जाएगा तो basically 100 का 176 में divide करेंगे तो 1.76 मीटर आ जाएगा किसकी length h की है अगर आप 4 से भी और divide कर दे तो फिर 25 से divide करना पड़ता बच्चों की तरह तो वो मैंने नहीं किया 1.76 मीटर जो आई वो platform की height आ गई ठीक है this is what we have required ठीक है 2 is to 3 है यहीं 2 by 3 लिख लो r1 upon r2 को ठीक है और दोनों की heights जो है वो किस ratio में 5 is to 3 तो h1 upon h2 कितने ratio में है 5 upon 3 में तो calculate the ratio of their volumes ठीक है तो दोनों की volumes का ratio क्या होगा first वाले का volume v1 ले लो second वाले का v2 ले लो cylinder है तो cylinder का volume क्या होता है pi r square h first वाले की बात कर रहे हो तो pi r square pi r1 square h1 यह first वाले cylinder का volume हो जाएगा और pi r2 square h2 यह हो जाएगा second वाले cylinder का volume कुछ बच्चे बहुत देर से wait कर रहे हैं सरफ pi से pi कर दो cancel कर दिया उसके आगे r1 square upon r2 square को क्या सर हम r1 upon r2 का whole square लिख सकते हैं बिल्कुल लिख दो बिटा और आगे h1 upon h2 as it is लिख दिया जाए उसके आगे क्या कर रहे है r1 upon r2 की कित्ती value put कर दीजे 2 by 3 तो यहाँ पो जाएगा 2 by 3 का whole square into h1 upon h2 यह नहीं 5 by 3 clear अब क्या करेंगे 2 by 3 का whole square करेंगे तो 4 by 9 आजाएगा 5 by 3 as it is तो multiply करोगे 5 4s हा 20 और 3 9s हा 27 तो volumes का ratio बच्चे आगया 20 ratio 27 this is the correct answer ठीक है hopes आपको यह कहानी समझ में आ गही होगी चलिए आगे बढ़ते है next next बात करते है ठीक है hollow cylinder क्या होता है hollow cylinder क्या होता है समझें आप basically hollow cylinder is solid iron solids like iron pipes अब iron pipe बनाया है तो water flow होने के लिए बनाया है उसके अंदर से water flow होगा ठीक है तो water अगर उसके अंदर से flow हो रहा है इसका मतलब वो कही न कहीं hollow है तो hollow cylinder जो होगा वो कुछ इस type से होगा iron pipes, rubber tubes, ठीक है are in the shape of hollow cylinder ठीक है, दिखने में कैसे होते हैं बात कर लेते हैं, भी diagram बना लेते हैं ठीक है जल्दी से diagram बनाते हैं इसका ठीक है ठीक है इसको हम बना लेते हैं कुछ इस type से, ठीक है और यह वाली जो shape बन रही है बटा, this is basically hollow cylinder ठीक है समझ में आपको आही रहा होगा यह hollow cylinder, ठीक है अब समझने वाली बात क्या है इसमें कि जो इसमें inner radius होती है बाहर वाला cylinder होगा वो किसी material का बना होगा लेकिन अंदर वाला cylinder होगा वो air occupied होगा यह बात आपको इसलिए समझ में आ जानी चाहिए क्योंकि यह क्या है hollow cylinder है अगर अंदर वाली radius को मैं small r बोल दूँ और बाहर वाली radius जो है तो वो दो पार्ट में डिवाइड होगा फर्स्ट आउटर कर्ड सर्फिस एरिया सेकेंड अंदर वाला inner कर्ड सर्फिस एरिया ठीक है outer कर्ड सर्फिस एरिया क्या होगा देखो आउटर हो जाएगा 2 pi capital r h बड़ी radius रखोगे अभी जो calculate किया न curved surface 2 pi capital r h plus 2 pi small r h ये तो as it is आएगा ही plus 2 into area of base rings two base rings बनेगी है उपर भी जैसे एक ring बन रही है वैसी ही ring नीचे भी बनेगी clear और जब ये दोनों rings बन जाएगी तो दोनों के area का अगर हम इसमें add कर दें curved surface area में तो आजाएगा total surface area ठीक है अब आप सोचें कि इस base ring का area कैसे calculate किया जाए इस ring का area कैसे calculate किया जाए तो अगर आपको इस ring का area calculate करना है तो बाहर वाले circle की area में से अंदर वाले circle का area क्या कर दो minus कर दो बाहर वाले circle का area क्या होगा पाई capital R square minus pi small R square इसका two times हमें क्या करना है curved surface में add करना है ताकि क्या जाए total surface area क्योंकि एक ring उपर बनेगी एक ring नीचे भी बनेगी clear अब अगर हम बात करें volume of material जिस भी material से मैंने यह hollow cylinder बनाए है अंदर वाला तो air occupied है तो इसमें जो भी material लगा है उसका volume क्या होगा तो वो volume होगा बाहर वाले cylinder का volume minus अंदर वाले cylinder का volume तो समझने वाली बात सिर्फ इतनी से है कि exterior volume में से क्या minus करदेंगे हम interior volume minus करदेंगे exterior volume क्या होगा pi capital R square H बड़ी radius लोगे तो external volume छोटी radius लोगे तो internal volume दोनों में से दोनों को बड़े में से छोटा माइनिस करा देना है तो दोनों में से जब भी subtraction करवाओगी तो πाई और H तो common आ जाएगा ठीक है, पाई और H क्या आ जाएगा common, bracket में capital R square minus small R square बच जाएगा, तो ये formula भी हम use ले सकते हैं और उपर वाला भी use ले सकते हैं according to our requirement, clear? दोनों सेम ही चीज है, चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर बात करेते हैं, अब वैल आफ इनर डायमेटर 14 मीटर, ठीक है, एक वैल है जिसका इनर डायमेटर, यानि small radius कितनी है 14 मीटर है, यानि डायमेटर 14 है, तो radius कितना हो जागा? 7 मीटर, ठीक है is dug to a depth of 15 मीटर यानि height कितनी है? 15 मीटर ठीक है जी? Earth taken out of it has been evenly spread all around it to a width of 7 मीटर अच्छा जी, ठीक है ठीक है, समझ में आ गया यह क्या कहना चाहरा है? यह कहना चाहरा है कि एक ऐसा कुछ था और एक ऐसा कुछ हुआ अब आगे चलके है क्या हुआ वो तो बताएंगे बाद में ठीक है? बट आप यह समझें कि एक हमने यह एक well हमने डग किया है ठीक है? कर दिया डग, ठीक है? well हमने डग किया, इसमें से जो भी अर्थ निकला जो भी अर्थ निकला उसको जो भी अर्थ निकला उसको क्योंकि देखो इसकी स्मॉल रीडियस कितनी है? एक ठीक है? जो भी इसमें से अर्थ निकला उस अर्थ को इसी wealth के चारों तरफ 7 मीटर की width लेकर के spread कर दिया राफ अब देखो width तक 7 meter width तक ठीक है तो आपको यह पता होना चाहिए कि जैसे ही आप यह spread करोगे इसके चारों तरफ ठीक है तो आप कौन से area पर spread नहीं अर्थ कौन से area पर नहीं डालोगे इस area पर आप अर्थ नहीं डालने वाले हो ठीक है इस एरिया पे आप अर्थ नहीं डालोगे और बाकी सारे एरिया पे आप अर्थ डालेंगे ठीक है जी तो जैसे ही आप बाकी सारे एरिया पे अर्थ डालेंगे तो मैंने पिंक उस कलर को किया है जिसके अंदर अर्थ जाएगा वो मैंने क्या कर दिया है ग्रीन कलर से किया है ये ग्रीन कलर से कर दिया ठीक है अब आप ये समझें कि इस पोर्शन में मैंने सारा अर्थ क्या कर दिया डाल दिया इस पोर्शन में मैंने सारा अर्थ डाल दिया और जब सारा अर्थ इस portion में डाल दिया तो उपर की side बन गया ये एक hollow cylinder ठीक है तो मुझे पता करना है हमने embankment तो बना लिया हमें find करना है find the height of the embankment so formed इसकी height पता करनी है ठीक है capital H बोल देते हैं इसको क्योंकि वहाँ पे small H आ चुका है छोटी सी बात ये सोचो यहां से आर्थ तक जो हमने well duck किया था उसमें से कितना अर्थ भार आया तो volume of earth पहले निकाल लो volume of earth कितना होगा वो हो जाएगा pi r square h ठीक है जी तो pi 22 by 7 radius की एक काम करते है pi को cancel नहीं करते है pi की value ही डालते है क्योंकि आगे जाके pi से pi cancel होने की समभावना है pi और r square करेंगे तो 7 का square ठीक है जी इंटू में कितना h की जाएगा 15 ठीक है जी ये हमारे पास volume of earth आ गया ना ये volume of earth हमने यहां पे spread किया ना यहां पे spread किया तो ये जो hollow cylinder बन रहा है इस hollow cylinder की जो external radius है वो कितनी होगी अंदर वाले radius प्लस 7 meter ठीक है अंदर वाले radius 7 थी 7 प्लस 7 करोगे तो ये external radius capital R हो जाएगी 14 meter ठीक है जी अब आप निकाल लो volume of hollow cylinder volume of hollow cylinder जो होगा वो किसके equal होगा वो equal होगा बच्चे वो equal होगा volume of earth taken out के ना volume of earth के जो हमें वहाँ spread करनी है ठीक है जी तो volume of hollow cylinder होता है pi capital R square minus small r square into में जो embankment की height है that is capital H that will be equal to volume of earth हो जाएगा pi into 7 का square into 15 clear अब आप उसे कहा था मैंने pi से pi क्या हो जाएगा cancel हो गया capital R की जगे पर value put करेंगे देखो capital R में रपास कितना आया 7 plus 7 है नहीं 14 meter तो यहाँ पर put करेंगे 14 का square minus R की जगे 7 का square into capital H ठीक है जी that is equal to 7 का square 49 into 15 clear अब आपको कहा लगता है 14 का square कितना होता है 196 उसमें से 7 का square 49 minus करोगे 147 बचेगा उसको divide में fake दो तो capital H is equal to 49 into 15 divided by 147 आप भी जानते हो 49 से 3 times cancel करेंगे 3 से 15 को 5 times तो जो embankment बनेगा उसकी height किती हो जाएगी 5 meter height हो जाएगी कितनी height हो जाएगी 5 meter height हो जाएगी clear hopes ओ यह कहानी आपको अच्छे सा समझ में आ गई होगी ठीक है तो next question पर बात कर लेते हैं क्या कहता है next question how many spherical bullets can be made out of a solid cube of lead whose edge of measure 44 cm each bullet being 4 cm in diameter हर एक bullet का diameter कितना है 4 cm हर एक bullet का diameter कितना है 4 cm है तो हर एक bullet की radius कितनी हो गई 2 cm हो गई तो volume of one bullet कितना हो जाएगा volume of one bullet हो जाएगा volume of one bullet हो जाएगा spherical bullet है न तो volume of one bullet हो जाएगा 4 by 3 by radius का cube यानि 2 का cube ठीक है जी यह volume of one bullet हो गया ठीक है और volume of cube क्या हो जाएगा volume of cube हो जाएगा हमारे पास में edge का cube तो cube की edge कितनी है 44 तो 44 का cube ठीक है हमें चाहिए कि कितनी bullet बनेंगे how many spherical bullets है तो क्या करेंगे बड़े volume में छोटे volume का divide कर देंगे है तो volume of cube volume of cube upon volume of one bullet यह अगर हम calculate करें तो इसका जो result आएगा वह हमें दे जाएगा कि कितनी number of bullets बन सकती है ठीक है तो volume of cube हो जाएगा 44 का cube यानि 44 into 44 into 44 clear divided by one bullet का volume कितना था 4 by 3 तो upon वाला 3 उपर लगा दिया पाई की जगा 22 by 7 7 उपर चला जाएगा इटो 2 का cube है नहीं 2 into 2 into 2 ठीक है जी ओके 22 से 44 को 2 times cancel किया 2 से 2 cancel कर दिया 4 से 44 को 11 times cancel कर दिया 2 से 44 को 22 times ठीक है जी 2 से 22 को 11 times 11 को 11 से multiply किया कितना आया 121 आया 22 to 4 44 4 ठीक है और 21 21 24 25 22 25 21 25 21 21 इतनी बुलेट्स बनेगी ठीक है जी साब calculation error कुछ होई हो तो देख ले ना ठीक है चलिए आगे बढ़ते है I think आज के लिए इतना ही है ठीक है जी hopes हो आपको सर्फिस इर्या वाले चप्टर अच्छे समझ में आ गया होगा ठीक है आज के लिए इतना ही है ना मजा आया क्लास में ठीक है calculation आपकी भी strong हो सकती है आप भी fast calculation कर सकते है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि calculation की कोई special course नहीं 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 आप क्या करिए अपनी basic जो calculation की approach है उनको इतना ज़्यादा use कीजिए कि वो उससे आप बहुत ज़्यादा used to हो जाए ठीक है जितना ज़्यादा हम किसी चीज़ को use करते हैं उतना ज़्यादा हम उसमे perfection ला सकते हैं तो ज़्यादा जितनी ज़्यादा calculation खुद से करेंगे उतना ज़्यादा बढ़िया रहेगा calculator का use ना करें आज के लिए इतना ही thanks to all of you thank you bye bye have a nice day hope you enjoy today's class bye to everyone see you in the next class